तो गाइज़ मैंने जो ट्विस्ट बोला था वो मैंने लास्ट वीडियो में मैंने बोला था कि मेरा पापा dowhill में गए थे और उन्होंने बहुत कुछ experience भी किए। तो वो क्या experience थे आज हम लोग उनका खुद का मुंह से आज हम लोग जानेंगे। और उसी के साथ आज थोड़ा horror फीलिंग भी लीजिए। और आज का दिन इतना अच्छा है कि मतलब पापा मेरे वीडियो में आ रहे हैं और कभी तो नहीं आते, मतलब उनका इतना काम होता है। सो पापा भी अभी रेडी हैं, तो चलिए पापा का अभी इंटरव्यू लेते हैं। रिलैक्स रिलैक्स था बाबा।
नहीं।
हेलो, नमस्ते। ये कहानी है मोटा मोटी लास्ट ईयर का, दिसंबर महीना का, जो हम लोग का सिलीगुड़ी से kurseong जाता है। kurseong का वहाँ पर एक ठो जगह का नाम है dowhill बोल के, ठीक है। तो पता नहीं क्यों हम लोग दो दोस्त, तीन दोस्त मिलके एक बार हम लोग वहाँ कहाँ जाएंगे कहाँ जाएंगे, रात रात एक बज रहा था। हम लोग ऐसे ही थोड़ा सा मजाक करने के लिए dowhill के रोड में गए थे। वहाँ सुनने सुनने में आया था देखिए वहाँ सिर कटा हुआ बच्चा भी रात में दिखाई देता है, दिन में भी दिखाई देता है। और वहाँ का रास्ता रोड हम लोग जाते जाते सिलीगुड़ी से वहाँ पहुँचते पहुँचते हम लोग को मोटा मोटी रात को ही निकले थे बारह बजे, तो पहुँचते पहुँचते डेढ़ या दो बज गया था। तो dowhill का रास्ता दिन में अंधकार जैसे रहता है और उतना पेड़ रहता है, पेड़ के कारण से सूर्य उसका जो आपका सूरजों का आलो जो होता है वो दिन में ही नहीं पहुंचता है, हाँ, तो अंधकार रहता है दिन में ही। और वहाँ का आसपास का आदमी लोग के मुंह से सुना हुआ है आप लोगों का, यूट्यूब में चैनल में भी बहुत dowhill के बारे में दिखा हुआ है जे वहाँ सिर कटा हुआ बच्चा दिखाई दिया है, किसी में देखा है। तो हम लोग को भी एक ठो मन में था जे है क्या बात है, वहाँ हम लोग भी जाएगा। तो हम लोग दो तीन दोस्त मिलके रात में गाड़ी लेके हम लोग वहाँ गए थे। तो पहुँचते पहुँचते मोटा मोटी दो बज गया था रात का अंधकार में। एकदम dowhill का जहाँ आपका विक्टोरिया गर्ल्स स्कूल है उसके सामने से हम लोग गए थे। सुनने में आया था यहाँ रात के अंधकार में बच्चा लोग का चलने का आवाज़ होता है, हाँ, और झूला झूलने का आवाज़ होता है, बहुत किस्म का आवाज़ सुनाई देता है वहाँ रात के अंधकार में। और दिसंबर महीना में उस टाइम में पूरा स्कूल बंद रहता है, उस टाइम सब बच्चा लोग सब छुट्टी में चले जाते हैं, जहाँ जहाँ बाहर से आए वो बच्चा लोग सब सब छुट्टी में रहता है। हिल साइड में मेनली ठंडा का मौसम में वहाँ आपका स्कूल सब बंद रहता है, हॉस्टल सब बंद रहता है। तो वही स्कूल का साइड से हम लोग गाड़ी लेके गए, ऊपर गए, एकदम ऊपर, जहाँ पर रास्ता ख़त्म हो जाता है। वहाँ तक जाके भी हम लोग को कुछ दिखाई नहीं दिया, रास्ता में कुछ भी दिखाई नहीं दिया। ठीक है तो आने टाइम में जब हम लोग आ रहे थे, ऊपर से नीचे उतर रहे थे dowhill के रास्ता से, नीचे उतरने टाइम में स्कूल के सामने हम लोग ऐसे रुके, स्कूल से सुनाई देता है, बोलते कोई आवाज़ आवाज़ सुनाई देता है, सुनने में आया था। तो हम लोग ऐसे स्कूल के सामने रुके थे। रुकने के बाद में सोचा कि बाहर निकल देखते हैं क्या होता है। रात उस टाइम दो बज रहा था, डेढ़ या दो बजा था शायद। तो वहाँ उतरे, गाड़ी से उतरे। उतरने के बाद में स्कूल के सामने से आ, हम लोग खड़ा रहे, कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, कुछ भी दिखाई नहीं था, कुछ आवाज़ भी नहीं हो रहा था। फटाक से मैं और मेरा दोस्त बाहर में खड़ा था और ड्राइवर अंदर में था। ड्राइवर फटाक से हम लोगों को बोला कि खिड़की का पर्दा फटाक से हिला। हम लोग को दिखाई नहीं दिया, लेकिन वो ड्राइवर को दिखाई दिया, बोलता है खिड़की का पर्दा जो था फटाक से ऐसा हाथ से कोई हटाया, लेकिन किसी को दिखाई नहीं दिया कौन है वो खड़ा, कुछ नहीं दिखा, पर्दा सिर्फ हटा। लेकिन वो स्कूल बंद हुआ हुआ है, स्कूल को तो बंद है, दो महीना से बंद है स्कूल, छुट्टी है। ठीक है, तो हम लोग को भी थोड़ा डर लगा था, लेकिन हम लोग को कुछ दिखाई भी नहीं दिया, इसलिए ड्राइवर को तो डरा हुआ था, वो निकलने निकल नहीं निकला, गाड़ी के भीतर अंदर ही बैठा हुआ था। तो ऐसे हम दो जन खड़ा हुआ था, देख रहा था इधर उधर। फटाक से मेरा दोस्त का कान का साइड से कोई हवा ऐसे गुजरा, ये कोई चिड़िया जैसा कोई हवा जैसे कुछ गुजरा, लेकिन कुछ दिखाई नहीं दिया, क्या गुजरा वो चीज़ दिखाई नहीं, हवा जैसे गया। मेरा दोस्त पूरा डर गया था, लेकिन हम बोला भाई कुछ नहीं है, ऐसे चिड़िया उड़िया होगा शायद। तो मैं इस स्कूल का आगे वाला जो गेट है वहाँ से कुछ आवाज़ जैसा हमको लगा, आवाज़ जैसे बच्चा लोग दौड़ रहा है, स्कूल के ग्राउंड में बच्चा लोग दौड़ रहा है, बच्चे छोटा बच्चा लोग जैसे दौड़ता है, चार पांच बच्चा जैसे दौड़ रहा है, खेल रहा है। सामने जाके, सामने जितना जाता हूँ आवाज़ कम होता है, फिर गाड़ी की तरफ आता हूँ फिर आवाज़ तेज़ होता है। हमको भी वो उस टाइम बहुत डर लग गया। उसके बाद में आवाज़ हो रहा है आपका जो झूला झूलता है बच्चा लोग, वो झूला झूल रहा है, झूलने का आवाज़ हो रहा है, चैंग चोंग चैंग चोंग ऐसे करके आवाज़ हो रहा है। तब मेरे को फटाक से मन में आया जे स्कूल में बंद है, हम सुनने में आया था जी स्कूल का बाहर भीतर से क्या क्या आवाज़ निकलता है, हमको ऐसे ही कान में कान में वैसे ही आवाज़ सुनाई दिया था उस दिन।
तो मैं हम लोग डर गया, बहुत सारा डर गया था। और हठात ही उस टाइम एक बूढ़ा करके आदमी, मोटा मोटी तीन बजने लगा था, बूढ़ा आदमी मॉर्निंग वॉक करते हुए हम लोग को उधर बोलता है, भैया क्या कर रहे हैं तुम लोग यहाँ? तो हम उसको पूछा, सर यहाँ सुनने में आया जी यहाँ पर बोलते हैं भूत दिखाई देता है, सिर कटा बच्चा। लेकिन वो आदमी बोला, हम लोग को भाई इतना साल से है कभी दिखाई नहीं दिया, लेकिन सुनने में आया जी यहाँ कुछ आवाज़ होता है। तो हम लोग वो, वो सर को बोला, सर हम जस्ट हम भी ऐसी आवाज़ सुना अभी। बोला तुम लोग यहाँ और मत रुको, फटाफट यहाँ से चले जाओ, फिर बाद में क्या क्या हो जाएगा, क्या होगा नहीं होगा पता नहीं, क्योंकि ये आवाज़ क्यों होता है। और सिर कटा हुआ बच्चा का बारे में पूछा सर को, सर बोलते नहीं हमको दिखा, कभी नहीं दिखा। सुनने में आया था जो सिर कटा बच्चा जो था वो स्कूल का ग्राउंड में खेलते खेलते एक बार उसका गला वो जो बाउंड्री बाउंड्री का जो तार होता है उससे कट गया था, और इस कारण से बोलता है कोई कोई आदमी वहाँ दिखाई देता है ऐसे सिर कटा हुआ बच्चा। ठीक है, तो जैसे भी हो हम लोग वहाँ ऐसे वहाँ से उनका बात सुन के हम लोग वहाँ से फटाक से निकल गए। तो ये मेरा आदमी सुना हुआ कहानी होता है, लेकिन मेरा कान से मैंने सुना था आवाज़, वो आज भी मेरे को याद आता है। आज भी मेरे को उस कान जो आवाज़ सुनाई दिया था आज भी मेरे को याद है। लेकिन जो भी है, जो बोलता है आदमी जो कुछ होता है तो कुछ होता ही है। कुछ মানে বাংলা ভাষায় আমরা বলি আর কি, যা রটে কিছু ঘটে, এটাই यही बात हम आपको बोला।
थैंक यू बाबा। और और ये बोलना था कि आपको कि जो experience आपने किया तो अभी आप कभी सोचेंगे कि फिर वहाँ जाएंगे और फिर थोड़ा मतलब वहाँ जाके थोड़ा experience भी करेंगे, ऐसा कभी किसी और दिन सोचे हैं कभी?
आ, हाँ सोचा हूँ, लेकिन आ, रात के टाइम में मेरे को जाने का और साहस नहीं है। हाँ, रात के टाइम में मैं नहीं जाऊँगा, दिन के टाइम में मैं जाऊँगा, एक बार एक बार जाऊँगा मैं देखने के लिए क्या है वो जगह में, क्या जहाँ से आवाज़ आ रहा था दिन में, दिन के दिन में हम देखूँ क्या है वो जगह में।
तो आपको ये लगता है कि ये सचमुच में ये कहानी सच है?
कहानी पहले मेरे को सच नहीं लग रहा था, सच नहीं लगता था, लेकिन जब से मैं अपना कान से सुना, वो आवाज़ हमको सुनाई दिया था, जो आदमी लोग बोलता था हाँ आवाज़ होता है, तो मेरे को जब से मैं अपना कान से सुना आवाज़, तब मेरे को श्योर है वहाँ कुछ ना कुछ है। और इतना बोलूँ, वो जो सर जो बूढ़ा आदमी वो बोला था क्यों यहाँ इतना आवाज़ होता है, सब भूतिया जगह क्यों बोला, यहाँ पर बहुत आदमी को सुसाइड करके मरा है और बहुत आदमी को मर्डर करके भी वहाँ बहुत माने लड़का लड़की मर्डर करके भी मर गया है, मार दिए गया है। इसलिए उस उन लोगों को आत्मा को शांति नहीं मिला है, इस कारण से वो उस जगह में उस आत्मा भटकता है।
ठीक है, वो भटकता है, कुछ तो है, इतना तो मैं जानता हूँ। पहले मैं विश्वास नहीं किया, जब से मैं मेरा कान से ये आवाज़ सुना था उसके बाद से मैं पूरा विश्वास है कि वहाँ कुछ ना कुछ है, ज़रूर है।
Thank you.
Thank you.
तो गाइज़ आप लोग ने यानी कि सुना कि ये कहानी मतलब कितना प्रतिशत ये सच है और कितना प्रतिशत ये झूठ है, मतलब ये किसी को नहीं पता, लेकिन जिस जिस इंसानों ने ये ऐसा experience किया उन लोगों को ही पता है कि ये क्या है सचमुच में। और पापा आज के लिए एकदम थैंक यू सो मच कि आ, आपने एकदम बहुत ही हम लोगों का हेल्प किया और इसके बारे में और जानने के लिए मतलब हर किसी को ऐसा दिलासा दिया और हर किसी को अभी मन में कुछ ना कुछ होते हुए अब उनको भी मन होगा कि फिर जाएं, वो लोग भी जाकर experience करें कि कैसा है वैसा dowhill.
ज़रूर ज़रूर।
dowhill अगर ऐसा जगह है तो ज़रूर वहाँ जाके अगर देखिए कि कैसा है। लेकिन हाँ यही बोलूँगा कि सेफ्टी लेकर जाइए, ऐसा नाइट टाइम में मत जाइएगा, नाइट टाइम में बिल्कुल भी नहीं जाने से एकदम डे टाइम में जाइएगा।
बोल जे नेक्स्ट टाइम वीडियो हम dowhill में जाके बनाओ।
हाँ तो पापा वही बोल रहे कि नेक्स्ट टाइम वीडियो जो हम लोग बनाएंगे वो dowhill में जाके ही बनाएंगे, एकदम डायरेक्ट वहाँ हम लोग सब कुछ दिखाएंगे कि वहाँ क्या हो रहा है ना हो रहा है। अगर वहाँ कुछ भी आवाज़ भी थोड़ा भी सुनने को मिला तो हम लोग ज़रूर वो रिकॉर्ड करके आप लोगों को भी सुनाएंगे।
আর ওখানে ছিল একটা চার্চ,
हाँ
एक एक वहाँ चर्च है, आज से मोटा मोटी 200 साल पुराना चर्च है। कोई कारणवशत वहाँ चर्च वो बंद हो गया है। वो चर्च का बाहर से भी अंदर से भी बाहर से भी आवाज़ सुनाई देता है, वहाँ का आदमी सब बोला, लेकिन हमको सुनाई नहीं दिया, लेकिन हम देखा हूँ वो चर्च बंद पड़ा हुआ है। विक्टोरिया बॉयज़ बॉयज़ स्कूल में एक तो चर्च है, उसमें बंद पड़ा हुआ है। ठीक है।
तो ऐसा ज़्यादातर ऐसा चीज़ें आपको पता है कि रिमोट प्लेसेस में ज़्यादा होते हैं जहाँ मतलब पहुँच थोड़ा दूर है या फिर बोल सकते हैं हिल साइड एरियाज़ में ऐसा बहुत सारे कहानियाँ हम लोग प्लेन साइड में भी है लेकिन बहुत कम होता है हम लोग के यहाँ, लेकिन वहाँ जैसा ऐसा कहानियाँ हैं। और आपको आप अगर बोलना चाहें तो कालिम्पोंग में आपका कैसा experience रहा? कुछ experience किया है कालिम्पोंग में अभी तक?
कालिम्पोंग में तो बहुत experience किया है। <laughs> आ, उतना याद नहीं है मेरे को, लेकिन वो तारखोला का जो रास्ता है वो रास्ता में भी रात के टाइम में हम कुछ आवाज़ सुनाई दिया था, लेकिन हम रुका नहीं, हम दौड़ के मारे भागा वहाँ से, कुछ सुनाई सुनाई दिया था।
वही वही रोड गाइज मैंने जो वो सुनाया था वो कहानी, वही रोड, उसी रोड में ऐसा।
और उस टाइम में मैं जब जाता था उस टाइम में वो रास्ता पक्का नहीं था, कच्चा रोड होता था, सब गाड़ी वहाँ से चल नहीं पाता है, और बहुत जंगल, घना जंगल रास्ता था वो, बहुत घना जंगल रास्ता था। वहाँ आदमी भी ज़्यादा, वहाँ घर बाड़ी भी नहीं है, बहुत डेंजर रास्ता था वो पहले। अभी तो फ़िलहाल अच्छा हुआ है, पहले बहुत डेंजर रास्ता था।
तो ऐसा जगह मतलब हर एक जगह हिल साइड में ऐसा माना जाता है ये सब जगह। तो ऐसे करके ही मतलब अब क्या अब क्या ही बोले मतलब अब डर के लिए भी ऐसा हो सकता है कि आदमी लोग ऐसा कहानियाँ फैलाएँ या फिर सचमुच में भी हो सकता लेकिन जो हम लोग ने असली में experience किया, हम लोग बोलेंगे कि ये ज़रूर में होता है और ऐसा आप लोगों को भी विश्वास करना चाहिए ज़रूर, क्योंकि एज़ ऑलवेज हर किसी को पता है कि भगवान अगर है तो शैतान भी होगा ही, ज़रूर होगा ऐसा।
ज़रूर। जब हमको हमको क्या बोले, मेरा जब से मैं वो वहाँ जाके वो आवाज़ सुना, मेरा मन में बहुत दिन से पहले से था हम जाएगा एक बार। क्या है, हम सुनना, सुनता था आदमी को मुँह से, लेकिन अपना कान से जब सुना था तब मेरे को विश्वास हुआ जो हाँ सच में कुछ ना कुछ है। लेकिन दिखाई तो नहीं दिया, आवाज़ सुनाया और सुनने में दिया, क्योंकि वहाँ तो दो तीन महीना पहले से बंद पड़ा हुआ स्कूल था, स्कूल में सब छुट्टी हुआ था। तो वहाँ कैसे बच्चे लोग दौड़ रहा है रात के अंधकार में दो बजे, थोड़ी दौड़ से दौड़ेगा कोई बच्चा छोटा छोटा। हाँ, और आवाज़ दोला दुल रहा है, हाँ वो सब आवाज़ आज भी मेरे कान में अभी गूंजता है।
तो वो सब आवाज़ एकदम डेंजरस आवाज़ है, अगर आप लोग रात में गए तो आप लोगों का एकदम पैंट गीला हो जाएगा, तो इसलिए सेफ्टी लेके जाइए।
रात में नहीं जाता।
तो ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही कुछ था। So till then see you in the next video, ठीक है गाइस। और तो चलिए गुड नाइट, गुड नाइट बोलो तो, Good night,
Good night.
Good night.
good night.